आज रामनवमी है, देश उत्सव मना रहा है, लेकिन पश्चिम बंगाल में रामनवमी पर सियासत गरमाई हुई है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने रामनवमी पर दंगा वाले बयान के बाद से सियासत तेज हो गई है। मंगलवार को प्रधानमंत्री मोदी ने TMC पर हमला करते हुए यह कहा कि TMC ने रामनवमी में बाधा डालने की साजिश की कोशिश की है। तो बहुत बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, mamata banerjee का बयान, अब उसके ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पलटवार किया है। यह साफ साफ कह दिया है TMC पर हमला करते हुए कि TMC ने रामनवमी में बाधा डालने की साजिश की कोशिश की है।
पर विवादास्पद बयान देने के मामले में चुनाव आयोग ने कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला पर एक्शन ले लिया। चुनाव आयोग ने कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला के चुनाव प्रचार करने पर 48 घंटे की रोक लगा दी। यानी अगले 48 घंटे तक वो न तो चुनाव प्रचार और न ही मीडिया से बातचीत ही कर पाएंगे। ये कार्रवाई बीजेपी नेता हेमा मालिनी पर की गई विवादास्पद टिप्पणी के मामले में की गई। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के लिए 12 उम्मीदवारों की अपनी एक और सूची जारी कर दी। बीजेपी ने पश्चिम बंगाल की डायमंड हार्बर लोकसभा सीट से अभिजीत दास को उम्मीदवार बनाया। इस सीट पर उनका मुकाबला mamata banerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी से होगा। खबर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश की वाराणसी लोकसभा सीट पर 13 या 14 मई को नामांकन कर सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक नामांकन से पहले प्रधानमंत्री वहां एक रोड शो भी करेंगे। उधर गुजरात के भावनगर पहुंचे पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान केजरीवाल से मुलाकात की बात करते करते रो पड़े। एक दिन पहले ही दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से उनकी तिहाड़ जेल के अंदर मुलाकात हुई थी और उसी मुलाकात की बात करते करते भगवंत मान रो पड़े। उनकी आंखों से आंसू आए तो समर्थकों ने नारेबाजी शुरू कर दी। इसके बाद भगवंत मान ने तिहाड़ में हुई अपनी और केजरीवाल की मुलाकात के बारे में उन्हें बताया।
यार ऐसे तो आतंकवादियों से भी नहीं बात होती होगी। क्या क्या गलत कर दिया उसने?
ये सारी बातें भगवंत मान ने रोते रोते कही और इसी बहाने दिल्ली सरकार के काम गिनवा दिए।
उसने दिल्ली में अस्पताल बना दिए, ये गलती होगी उससे। उसने दिल्ली में सरकारी स्कूलों को अच्छा कर दिया, ये गलती होगी उससे।
भगवंत मान के मुताबिक तिहाड़ जेल में मुलाकात के दौरान उनके और केजरीवाल के बीच शीशे की दीवार थी और दोनों की फोन पर बात हुई थी और एक दिन पहले ही उन्होंने इस बात पर आपत्ति जता दी थी। उन्होंने आरोप लगाया था कि केजरीवाल को जेल में सुविधाएं नहीं मिल रही हैं। ये कहते कहते मीडिया के सामने उनकी आंखें भर आई थी। इसके अगले ही दिन वो गुजरात के भावनगर में आम आदमी पार्टी के चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे और पार्टी प्रत्याशी उमेश भाई मकवाना के लिए वोट की अपील करते हुए एक बार फिर भावुक हो गए। इस बीच उत्तर प्रदेश के अमरोहा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बीजेपी के दो नेता आपस में भिड़ गए। वहां कैबिनेट राज्य मंत्री ब्रिजेश सिंह भी मौजूद थे, लेकिन उनके सामने ही जिला उपाध्यक्ष और जिला मीडिया प्रभारी के बीच किसी बात को लेकर कहासुनी हो गई और थोड़ी देर में उन दोनों के बीच धक्का मुक्की हो गई। वहां मौजूद बाकी नेता उन्हें एक दूसरे से अलग करते दिखाई दिए। उनमें एक नेता तो दूसरे को उंगली दिखाकर धमकाते नजर आए।
वहां झड़प को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश के कैबिनेट राज्य मंत्री ब्रिजेश सिंह के गनर को बीच में आना पड़ा और झड़प को देखकर कुछ देर के लिए ऐसा लगा मानो ये बीजेपी का दफ्तर नहीं बल्कि किसी मोहल्ले की गली हो। इस दौरान अफरा तफरी का माहौल बन गया, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस के बीच ऐसी हाथापाई हो जाएगी इसका किसी को अंदाजा नहीं था। बताया गया कि वहां यूपी के मंत्री
बड़ी खबर आपको बताएं, राजस्थान में कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने बीजेपी पर हमला बोला है। सचिन पायलट ने News18 India से बात करते हुए pm modi के 400 पार के नारे को घमंड और अहम के आंकड़े बताया। उन्होंने कहा देश और प्रदेश में बदलाव की आहट है। उन्होंने राजस्थान में कांग्रेस के बढ़िया प्रदर्शन का दावा भी किया। इसके साथ ही सचिन पायलट ने इलेक्टोरल बॉन्ड के मुद्दे पर यह कहा कि अब सामने आ चुका है कि बीजेपी करोड़ों का चंदा लेती है। सचिन पायलट ने जांच एजेंसियों के दुरुपयोग का भी आरोप लगा दिया। टाटा टी प्रीमियम देश की चाय करता है देश के हर वोटर से एक अपील, इस बार देश के साथ नो कॉम्प्रोमाइज, इस चुनाव में वोट जरूर करें।
महाकोश कच्ची घानी सरसों तेल और रिफाइंड सोयाबीन ऑयल, चुनो सही।
आज रामनवमी पर देश भर में जश्न का माहौल। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के बाद पहली रामनवमी आज होगा रामलला का सूर्य तिलक। श्री राम के मस्तक पर 4 मिनट तक पड़ेगी सूर्य की किरण। News18 India पर बड़ी कवरेज दिन भर। पश्चिम बंगाल में जारी है रामनवमी पर सियासत। कोर्ट से इजाजत मिलने के बाद विश्व हिंदू परिषद निकालेगी शोभा यात्रा। TMC ने भी हावड़ा में शोभा यात्रा निकलने का किया ऐलान। mamata banerjee के दंगा वाले बयान के बाद गरमाई है सियासत। 13 या 14 मई को प्रधानमंत्री मोदी कर सकते हैं नामांकन। वाराणसी में 7 से 14 मई तक होना है नामांकन। सातवें चरण में 1 जून को वाराणसी में है मतदान। सलमान के घर हुई फायरिंग मामले में गुजरात के कच्छ से गिरफ्तार आरोपियों को मुंबई की अदालत ने 25 अप्रैल तक पुलिस रिमांड में भेजा। मुंबई पुलिस के मुताबिक शूटर्स ने फायरिंग से पहले 3 बार की थी सलमान खान के घर की रेकी।
महाकोश कच्ची घानी सरसों तेल और रिफाइंड सोयाबीन ऑयल, चुनो सही।
कॉन्फ्रेंस चल रही थी। इसी दौरान अमरोहा के जिला उपाध्यक्ष कृष्ण कुमार और जिला मीडिया प्रभारी रमेश कलाल के बीच किसी बात को लेकर बहस शुरू हो गई, लेकिन कुछ देर में तो बात इतनी बिगड़ गई कि वो दोनों नेता अपनी सीट से खड़े हो गए और एक दूसरे को धक्का मारते दिखाई दिए।
कुछ भी नहीं, कुछ भी तो ना हुई।
कहाँ हुई बात?
वहां हंगामा और धक्का मुक्की के बारे में bjp के दूसरे नेता से पूछा गया तो उन्होंने इस बात को नकार दिया। उधर अयोध्या में रामनवमी के जश्न पर रामलला के सूर्य तिलक की तैयारियां पूरी कर ली गईं। अयोध्या में भव्य राम मंदिर के बनने के बाद पहली बार रामनवमी पर पूजन किया जाएगा। इस दौरान रामलला का सूर्य तिलक होगा और रामनवमी के कार्यक्रम में सबसे ज्यादा चर्चा इसी सूर्य तिलक की है, क्योंकि रामनवमी के दिन होने वाले भक्ति और साइंस के इस अनूठे मेल को देखने के लिए पूरी दुनिया बेताब है। इस सूर्य तिलक में सूरज की रोशनी मंदिर की तीसरी मंजिल से सीधे गर्भगृह में मौजूद रामलला की मूर्ति के मस्तक पर गिरेगी। इसका ट्रायल इसी हफ्ते किया गया था। अयोध्या के राम मंदिर ट्रस्ट के मुताबिक रामलला के जन्म का शुभ मुहूर्त दोपहर 12:40 का रखा गया है, इसलिए यह सूर्य तिलक 11:58 पर शुरू किया जाएगा। इसके लिए वैज्ञानिकों और मंदिर का निर्माण करने वाली टीम ने खास तैयारी की हुई है। प्लान के मुताबिक मंदिर की तीसरी मंजिल में लगे एक शीशे के जरिए सूर्य किरणें सामने लगे अष्टधातु के पाइप से गुजरेंगी। इसके ठीक सामने रिफ्लेक्टर को इस तरह से लगाया गया है कि किरणें इसके बाद नीचे की तरफ जाएंगी। इस पाइप में अंदर की तरफ काला रंग चढ़ाया गया है ताकि उससे गुजरते वक्त रोशनी में कमी ना आए। ऊपरी किनारे पर लगे शीशे से टकराने के बाद सूर्य की किरण करीब 8 मीटर लंबे उस पाइप में लगे 3 लेंस से होकर गुजरेगी, जो उसे नीचे की तरफ धकेलने के लिए लगाए गए हैं। इसके बाद पाइप के निचले सिरे पर एक शीशा लगाया गया है। इससे टकराने के बाद सूर्य किरण पाइप से बाहर निकलते हुए सीधे रामलला के मस्तक में उस जगह पर टकराएंगी जहां तिलक लगाया जाता है। और अनुमान के मुताबिक ये सूर्य तिलक करीब 4-5 मिनट तक चलेगा। इस पूरे ढांचे को बनाने में एक एक इंच का खास ख्याल रखा गया। यहां तक कि गर्भगृह में जब मूर्ति की स्थापना की गई थी तब भी उसकी ऊंचाई को इसी हिसाब से तय किया गया था, ताकि आने वाले कई साल तक रामनवमी पर रामलला का सूर्य तिलक किया जा सके। राम मंदिर ट्रस्ट के मुताबिक इस बार यह सूर्य तिलक 11:58 पर शुरू होगा और करीब 12:03 तक सूर्य की किरणें रामलला के माथे पर रहेंगी।
प्रयासरत है कि सूर्य किरण जो है वो भगवान के माथे पर 5 मिनट के लिए आए।
इस सूर्य तिलक को अकेले अयोध्या में ही 100 LED screen लगाकर दिखाया जाएगा। इसके अलावा पूरी की पूरी अयोध्या को रंग बिरंगे फूलों से सजाया जाएगा।
यह भव्यता दिव्यता जो अपने आप में अलौकिक हो।
राम मंदिर के बनने के बाद ये रामनवमी का पहला कार्यक्रम होगा। माना जा रहा है कि इस बार वहां ऐसा भव्य कार्यक्रम होगा जैसा पिछले 500 साल में कभी नहीं हुआ। और इसी राम जन्मोत्सव कार्यक्रम को दिव्य और भव्य बनाने के लिए पूरी ताकत झोंक दी गई। हालांकि अयोध्या का राम मंदिर इकलौता मंदिर नहीं है जहां इस तरह से भगवान की